महाराजगंज में तीन तलाक का एक ऐसा मामला सामने आया है जिसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। मामला कोतवाली थाना क्षेत्र के सिंदूरिया का है, जहां जब नाजमा का निकाह हुआ तो उसके परिजन खुशी से फूले नहीं समा रहे थे, लेकिन उन्हें क्या पता था कि उनकी फूल सी बेटी पर ससुराल में ऐसा टॉर्चर किया जाएगा कि उसका जीना मुहाल हो जाएगा। आरोप है कि शादी के कुछ दिनों बाद भी पीड़िता को उसका पति और ससुराल वाले परेशान करने लगे। पीड़िता को मारा पीटा गया, हैवानियत की सारी हदें पार करते हुए उसे प्रेस से जलाया गया। इतने से मन नहीं भरने पर उसे फ्रिज में बंद कर जाने से मारने की कोशिश की गई और तो और इस सब के बीच पति भी उसका साथ छोड़ सऊदी चला गया और फोन पर तीन तलाक दे दिया।
नाजमा खातून है। मेरी शादी आरिफ के साथ हुआ है सन 2016 में 27 जुलाई के। शादी के बाद एक महीना आरिफ के साथ रहल बानी। ओकरे बाद उ लाके हमें फुसलैना कि चलो दस दिन खातिर तके छोड़ देतनी, ला के हमें पहुँचा देना। और ओकरे बाद सऊदी चल गई वहाँ से फ़ोन क के तला फ़ोन क के इक्कीस जुलाई इक्कीस जू पंद्रह जून के हमें तलाक दे देना।
कहाँ से फ़ोन आया और क्या कहा गया फ़ोन पे?
सऊदी से। फ़ोन किए तो हमें लगा कि हर एक मामला सही हो जाएगा। वो फ़ोन किए हमें बुलाने के लिए, लेकिन वो फ़ोन किए थे तलाक देने के लिए, हमें तलाक दे दिए। तीन मर्तबा एक ही बार तलाक तलाक रटे थे।
आपको बता दें कि गरीब माँ बाप ने खेत बेचकर अपनी बेटी की शादी बड़े ही धूमधाम से की थी, लेकिन दहेज में गाड़ी की मांग करने वाले आरिफ ने पहले उसको प्रताड़ित किया और उससे भी मन नहीं भरा तो उसे टेलीफोन से तलाक दे दिया।
हमरे लड़की के साथ में ऐसन क्या हुआ कि हम एक मंडा खेत बेच कर हम शादी चार चार लाख में शादी की बेचले बानी एक मंडा खेत चार लाख में डेढ़ लाख दहेज दिहले बानी और सब बियाह में खर्च कैले बानी। ओकरे अलावे अब लिए गए लोगन लिया गए एक महीना में तीन साल लड़की के शादी भइले भइल एक महीना में लड़की वहाँ रहल बा। हमरे घर पर ले आके चौपा के गइल आ गइले के बाद ओइजा फोन करता कि ऐसन बात भैया अपन लड़की के तुम शादी कर दो, हम तुहार लड़की नहीं राखब, हम तिलाक देतानी। पर पचास चक्कर तिलाक दो बोलल बाड़े आ ओकरा बाद तीन चक्कर तिलाक बोल देल बा तीन मरतबे आ ओकरे बाद सात लाख रुपया मांगा ताड़ा दहेज कि सात लाख रुपया दो तब तुहार लड़की रखब आ नहीं तो नहीं रखब। ओकरे अलावे का कैले बाड़े कि फ्रिज में लड़का के बंद कैले बाड़े हमरे मुँह के चक्कर में गाला दबले बाड़े मुँह में नोछी डार के लड़की के हमरे मुँह आए के चक्कर में कैले बाड़े। अब बताओ लड़की के हमरे मर जाई हम लड़की पाई।
परेशान होकर पीड़िता ने अपने परिजनों के साथ पुलिस से न्याय की गुहार लगाई है, जिसके बाद एसपी ने मामले में जांच के आदेश दिए और जांच के बाद कार्रवाई का आश्वासन दिया।
थाना चौक में एक महिला के द्वारा बताया गया कि उसकी जो शादी है वो 2016 में हुई थी और उसके बाद से ही उसके अपने पति से जो रिश्ते थे वो खराब चल रहे थे और इस बीच उसके पति जो पिछले तीन साल से विदेश में है, उनके द्वारा फ़ोन पर उसको तीन तलाक भी दिया गया है और इस मामले में पुलिस के द्वारा तत्काल विधिक कार्रवाई भी की जा चुकी है और अब बाकी जो अन्य कार्रवाई है वो की जा रही है।
देश में ट्रिपल तलाक जैसे अपराध को रोकने के लिए भले ही कानून बनना अभी प्रक्रिया में है, लेकिन उसके बाद भी इस तरह की घटनाएं रुकने का नाम नहीं ले रही हैं। अब वक्त आ गया है कि समाज में तीन तलाक को ही तलाक दे दिया जाए। Punjab Kesari टीवी के लिए महाराजगंज से गुलाम गौस की रिपोर्ट।